गुम है किसी के प्यार के आने वाले एपिसोड में यहाँ पर हम देखने वाले कि भाई कैसे जर्नलिस्ट जो होता है वो सभी की इंटरव्यू लेता है, लेकिन वो पेपर्स में बिल्कुल अपोजिट छापता है। वो ईशान के घर वालों का, ईशान का सबकी बुराइयां करते हुए नजर आएगा पेपर में। और यहाँ पर सभी जो है उसने पेपर को पढ़कर काफ़ी गुस्से में आ जाएगी, क्योंकि उसने ऐसा कुछ कहा ही नहीं था ईशान के परिवार के खिलाफ। और इसी बीच यहाँ पर जब घर वाले इस पेपर को पढ़ेंगे तो वो भी सभी पर काफ़ी गुस्सा होंगे। लेकिन भाई यहाँ पर ईशान को कहीं ना कहीं सभी पर पूरा भरोसा है कि भाई सभी ऐसा काम कर ही नहीं सकती, मैं उसे अच्छे से जानता हूँ। तो आगे यहाँ पर हम देखने वाले कि भाई ईशान जो है उस पेपर की कंपनी में कॉल करेगा और कहेगा कि अगर आपने माफ़ीनामा नहीं मांगा अगले दिन हमारे नाम पर, हमारे फैमिली के नाम पर, तो वो उनके ऊपर डिफेमेशन केस कर देगा। इसी बीच दूसरी तरफ हम ये भी देखने वाले हैं कि भाई Savi मैडम जो है वो भी इस कंपनी में ही पहुंच जाती है सीधा और कहती है कि आपके ऊपर मैं भी केस कर दूंगी। लेकिन यहाँ पर वहाँ का जो डायरेक्टर होता है वो कहता है कि अभी आपके पति ने भी कॉल किया था, वो कहते हैं कि वो डिफेमेशन केस कर देंगे, वो हमें धमकी दे रहे हो। और यहाँ पर सभी कहेगी उन्होंने तो धमकी दी है, मैं तो पक्का तुम्हारे ऊपर डिफेमेशन केस करूंगा। और यहाँ पर जो है वो लोग घबरा जाते हैं कंपनी वाले। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि भाई ईशान को पूरा भरोसा है सभी पर और ये चीज़ देखकर रीवा जो है काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होती है ईशान से। वो कहती है कि सभी ने इतना कुछ कर दिया तुम्हारे साथ, तुम्हारे फैमिली के साथ, फिर भी तुम उस पर इतना भरोसा क्यों करते हो। और यहाँ पर ईशान कहता है कि मैं उसे अच्छे से जानता हूँ, वो ऐसा तो नहीं कर सकती। वो पुरानी सारी बातें गिनाता है रीवा को और कहता है कि वो हर चीज़ कर सकती है लेकिन ऐसी बुरी हरकत नहीं कर सकती। वहीं आगे हम देखने वाले भाई इस बार रीवा ने ठान लिया है कि वो सभी से सारे सवालों का जवाब लेगी और वो पूछ के रहेगी उससे कि वो ऐसा क्यों कर रही है। और वो कहती है कि मैं ईशान का नाम तो खराब नहीं करने दूंगी सभी को। वहीं आगे आने वाले एपिसोड में हम देखने वाले कि भाई इस बार रीवा जो है वो सभी के पास जाएगी और काफी ज्यादा खरी खोटी सुनाएगी सभी को, क्योंकि भाई यहाँ पर रीवा को लग रहा है कि भाई ये सब जो कुछ भी किया है वो सभी का किया धरा है। और वहीं जब यहाँ से रीवा चली जाएगी, इसी बीच यहाँ पर वो जर्नलिस्ट आएगा, वो भी पैसे लेकर आएगा इस बार सभी के पास और वो पैसे ऑफर करेगा सभी को ताकि सभी जो है वो डिफेमेशन केस ना करे। और इसी बीच रीवा उसकी फोटोज क्लिक कर लेगी और ये रीवा जो है ये फोटोज ईशान को दिखा देगी। अब यहाँ पर ईशान ना चाहते हुए भी इस बात को मानने पर मजबूर हो जाएगा कि भाई ये सब कुछ जो भी किया है वो सभी का किया धरा है। अब आगे हम देखने वाले भाई यहाँ पर ईशान पहुंचेगा सभी के पास, वो भी उसे खरी खोटी सुनाएगा और वो कहेगा कि भाई एक कदम मुझे उठाना चाहिए था जो कि बहुत पहले उठा लेना चाहिए था, लेकिन अब देर हो गई, लेकिन कोई बात नहीं, मैं ये कदम उठाऊंगा। जहां पर हम देखने वाले हैं भाई ईशान और सभी का बहुत जल्दी डिवोर्स होने वाला है।